लो जी, पांचवा और लास्ट वीडियो आपके सामने है, जिसमें हम लोग लास्ट टेन क्वेश्चंस के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। Chemistreewale Sir, वाइटर इंस्टीट्यूट का कलेक्टिव एफर्ट है ये। तो देखते हैं जी, ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन था। The molar conductivity of 0.007 M molar acetic acid is, ये इसने मोलर कंडक्टिविटी दी हुई है। What is the dissociation constant, भाई साहब ने के ए पूछा हुआ है, ठीक है जी। अब एक 3.9 नंबर एग्जांपल देखना NCERT के पेज नंबर 84 पर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर के अंदर जाकर क्या मिलेगा जी। कंडक्टिविटी इतनी कॉन्सेंट्रेशन है एसिटिक एसिड का, calculate dissociation constant, what is the dissociation constant of acetic acid, ऊपर भी ये पूछा, यहां भी ये पूछा हुआ है। बस उसके अंदर उसने मोलर कंडक्टिविटी दे दी है। यहां कंडक्टिविटी जो वैल्यू है ये कापा जो कंडक्टिविटी है 0.001028, और ये जो कापा की वैल्यू है ये 4.95 in ten raise to power minus five conductivity, और ये कॉन्सेंट्रेशन है, तो इससे लैम्डा एम निकल कर आएगा, और जो इनफाइनाइट वाला है वो लैम्डा एम नॉट है। इन दोनों का जो रेशियो है वो अल्फा और अल्फा से हमारा फाइनल आंसर। तो भाई साहब यहाँ क्या हुआ, मोलर कंडक्टिविटी कॉन्सेंट्रेशन गिवन है और ये आपके पास कंडक्टिविटी गिवन है, इससे लैम्डा एम निकल कर आएगा और इन दोनों का सम लैम्डा एम नॉट है जिससे अल्फा, और फाइनली आप लोग अल्फा से के ए कैलकुलेट कर लेंगे। अब थोड़ा सा और देख लें हम लोग, एक इंटेक्स क्वेश्चन है पेज नंबर 85 पे, ठीक है। मोलर कंडक्टिविटी ये कॉन्सेंट्रेशन है, ये दे रखी है, अल्फा निकालना और डिसोसिएशन कांस्टेंट निकालना है, और H plus का और फॉर्मेट का उसने क्या दे रखा आपको, लैम्डा एम नॉट, यही तो दे रखा है, लैम्डा एम नॉट दोनों का दिया हुआ है। तो कहीं ना कहीं दो दो बार जब आप NCERT से इस क्वेश्चन को कर लेंगे तो फिर इजीली आंसर तक पहुंच पाएंगे। पेज नंबर 84 पे भी और पेज नंबर 85 पे भी ये है। लो जी, Arrhenius plot L N natural log के वर्सेस वन बाई टी, और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन ये minus five into ten to power three के दिया हुआ है। The value of E A activation energy पूछी हुई है, तो एक बार पेज नंबर 114 पे जाइएगा, केमिकल काइनेटिक्स में 12वीं क्लास का चैप्टर नंबर 4 है, 114 नंबर पेज पे जाना पड़ेगा आपको। तो 114 नंबर पेज पे एल एन के और वन बाई टी L N K one by T का ग्राफ प्लॉट है। जो इसका स्लोप है वो minus E A by R है, minus E A by R है। ये जो minus E A by R आपके पास स्लोप है, उसकी वैल्यू चेक कर ले। उसकी वैल्यू इसने दी है minus five into ten to power three, clear ना? Minus E A by R, उसकी value minus E A by R, तो ई ए निकालना है, आर दे रखा है, तो सीधे सीधे मल्टीप्लाई करके आंसर तक पहुँच जाए, कुछ खास तो तामझाम करना नहीं है। तो slope minus E A by R के बराबर है। NCERT chemical kinetics page number 112 पे पहुँचे, सीधे सीधे आंसर मिलेगा। चलो आगे भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन और मिल रहे हैं। ये मैंने आपको एज एविडेंस दिया है कि यहाँ ये सेम क्वेश्चन मुझे नेक्स्ट एक्सरसाइज में भी दिख रहे हैं। तो 93 नंबर क्वेश्चन पे चले। The product formed in the following chemical reaction. ये आपके पास रिएक्टेंट है, ये सोडियम बोरोहाइड्राइड है और इथेनॉल दिया हुआ है। तो थोड़ा सा अगर आप मेरे को चेक करने के लिए कहें तो मैं आपको सीधे सीधे पेज नंबर 333, ट्रिपल थ्री पे लेके जाऊँगा। चैप्टर अल्कोहल फिनोल ईथर है, क्लास ट्वेल्थ है, इंटेक्स क्वेश्चन है एक। तो इस क्वेश्चन को नजर मारे आप और पीछे जाकर नजर मारे। कीटो दिख रहा है? हाँ जी कीटो दिख रहा है। उसके पड़ोस में C H two C O O C H three दिख रहा है, C H two C O O C H three दिख रहा है, बस मिथाइल नहीं दिख रहा, कोई बात नहीं, मिथाइल लिख देते हैं। चाहता क्या है? प्रोडक्ट बताएँ। तो जब आप इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं तो शायद आपको पता हो कि सोडियम बोरोहाइड्राइड एस्टर्स को रिड्यूस करने में कैपेबल नहीं है। एस्टर्स को रिड्यूस करने में कैपेबल, ये एस्टर है, सोडियम बोरोहाइड्राइड है, एस्टर पे इसका नील बटे सन्नाटा आंसर है। लेकिन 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 जो आपका कीटोन है वो अल्कोहल में बदल जाएगा। Sodium borohydride reduced aldehyde ketone but doesn't reduces the ester. तो भाई कीटो को कीटो मेंटेन रखा नहीं, कीटो को कीटो मेंटेन रखा दूसरे ऑप्शन में, कीटो को कीटो मेंटेन नहीं रखा दूसरे ऑप्शन में, क्लियर ना? क्योंकि कीटो को तो मैंने रिड्यूस करना था, रिड्यूस करना था। फिर इससे अगले ऑप्शन में ये रिएक्ट कर गया, जबकि ये तो बिल्कुल ऑप्शन नहीं बनता, ये रिएक्ट कर गया, ये भी ऑप्शन नहीं बनता। जहाँ ये मेंटेन्ड है वो आपका आंसर बन जाएगा फोर्थ नंबर आंसर। ठीक है जी। तो इसके लिए आपको ट्रिपल थ्री नंबर पेज पे NCERT में विजिट करना पड़ेगा, विजिट करना पड़ेगा। ठीक है जी। चलो लिस्ट मैच करवानी है। बेंजीन पर COHCl है, एक एक लिस्ट में आपकी मैच करवा देता हूं। ये आपके पास RCOCH3 NaOX है, हेलोफॉर्म रिएक्शन है, सीधा सीधा इससे मैच करता है। ये एस्टेरिफिकेशन हो रहा है यहाँ पे, तो एस्टेरिफिकेशन से ये मैच करता है। और यहाँ रेड पी, ये HVZ reaction है, यहाँ मैच करता है। बाकी बचा हुआ गेटरमान कोच यहाँ मैच कर जाएगा। तो क्या ये NCERT में है, चेक कर लेते हैं भाई, क्यों नहीं है। तो सबसे पहली बात है हेलोफॉर्म रिएक्शन। अगर आप वर्ड टू वर्ड चेक करना चाहें, अगर आप वर्ड टू वर्ड चेक करना चाहें तो आपको ये मिल ही जाना है। वर्ड टू वर्ड चेक करना चाहें तो ये आपको वहां मिल ही जाना है वर्ड टू वर्ड में, ठीक है जी। तो एक चीज देखिए, यहाँ NaOX लिखा हुआ है, तो पीछे जाकर देखिए क्या ये एक्चुअल में NaOX लिखा हुआ दिखता है? हाँ जी, ये रहा NaOX। तो NaOX ने जब RCOCH3, RCOCH3 पर रिएक्शन किया तो हेलोफॉर्म रिएक्शन आई। पेज नंबर का भी मेरे पास यहां सबूत है। एल्डिहाइड कीटोन में, कार्बोक्सिलिक एसिड में, एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड में, ये सारी बातें आपको देखने को मिलती हैं, देखने को मिलती हैं, ठीक है जी। अब थोड़ा सा आगे बढ़े, एस्टेरिफिकेशन मिल गया आपको पेज नंबर 381 पे, फिर HVZ reaction मिल गई पेज नंबर 383 पे। तो हर बात का एविडेंस है। वैसे तो इस टाइप के क्वेश्चन में ना अगर बच्चा थोड़ा सा एक भी रिएक्शन जानता हो तो सीधे टिक लगता है, क्योंकि ए ऑप्शन के साथ 4 3 1 2 में मैच करवा रखा है। एक भी पता हो तो गेटरमान कोच जैसे ही किसी बच्चे को पता चला सीधे सीधे आंसर टिक करके आ गया और कुछ करना ही नहीं था उस बच्चे को। एस्टेरिफिकेशन का प्रूव है, गेटरमान कोच का 363 number page, aldehyde ketones carboxylic acid का प्रूव है। तो गेटरमान कोच आप चेक करें, बेंजीन पर CO, HCl, anhydrous Al, Cl3 Cu, Cl, यहां चेक कर लें क्या इसने कुछ गड़बड़ तो नहीं की? बिल्कुल नहीं की। बस यूं क्या कॉपी किया पेस्ट, कट किया कॉपी किया पेस्ट किया, सीधा सीधा आपको 94 नंबर क्वेश्चन हमारे 44 नंबर क्वेश्चन में लगाकर दे दिया और इस पांचवें वीडियो के चौथे क्वेश्चन में लगाकर आपको दे दिया है। नाउ पांचवा question non polar in nature पूछ रहा है। तो देखिए भाई, पी डबल बॉन्ड हो, अगर आप केमिकल बॉन्डिंग में जाएंगे तो आपको ऐसी बातें सुनने को सीखने को मिल सकती हैं। जीरो डाइपोल मोमेंट मांग रहा है आपसे, इसका तो हो नहीं सकता क्योंकि कैंसलेशन नहीं हो रहा। लेकिन लेकिन ये भाई साहब sp3d है, पूरी तरह से ट्रायगोनल बाइपिरामिडल है। तो जब आप AB देखें, AB2 देखें, AB3 देखें, AB4 देखें, तो इन मॉलिक्यूल्स में HF, HCl, HBr, HI यहां पोलैरिटी है। लेकिन जब मैं AB4 या फिर AB5 type के मॉलिक्यूल्स देखता हूं तो जहां भी थोड़ा सा disturbance in the geometry structure हुआ वहां मुझे डाइपोल मोमेंट में पोलैरिटी दिखती ही दिखती है, मतलब नॉन पोलर आंसर मिलता ही, पोलर आंसर मिलता ही मिलता है, नॉन जीरो वैल्यू।
From the following pair of ions which one is not an isoelectronic pair, not an isoelectronic. ये देखो भाई 10 10, यहां चलें 10 10, यहां चलें 25 टू 23, आयरन 26 में से 3 गए 23, Fe plus two Fe 26 में से 2 गए 24, यहाँ 25 में से 2 गए 23। तो ये आंसर आपके आपके सस। लेकिन अगर आप पेज नंबर 87 पीरियोडिक टेबल क्लास 11 में पहुंचे तो O minus two F minus पहला option, Na plus M G plus two दूसरा ऑप्शन, ये वहां आपको एज सच दिख जाएंगे जो आइसो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इससे आपका आंसर बन जाएगा। तो 95, ये 96 नंबर क्वेश्चन किया, 97 correct option for the value of vapour pressure of a solution at 45 degree centigrade with benzene to octane. साफ है, आइडियल सॉल्यूशन है, थ्री टू टू का मोलर रेशियो है, थ्री टू टू का मोलर रेशियो है, और इनके 280 और 420 इनका वैल्यू दे रखा है वेपर प्रेशर का 45 डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो एक फ्रेंच केमिस्ट हुआ राउल्ट्स, उसने एक क्वांटिटेटिव आइडिया दिया, क्या, राउल्ट्स लॉ का, for a volatile liquid vapour pressure of chloroform and ये, अ, फॉर अ वोलेटाइल लिक्विड जो आपके पास एक्स है वो पी का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और एक एग्जांपल नंबर 2.5 में क्लोरोफॉर्म और मिथाइलिन क्लोराइड दिया, उनके 200 और 415 25 डिग्री पे प्रेशर दे दिए। अब इनका वेपर प्रेशर कैलकुलेट करना था इनके मास देकर, तो सबसे पहले मोल निकले, सबसे पहले मोल निकले और उसने मोल बाय डिफॉल्ट आपको दे रखे हैं। चैप्टर 2 है पेज नंबर 47 पे, जबकि एग्जाम्पल 2.5 मैं समझ के चलता हूं लंबा है, जबकि यहां जो इसने दे दिया सीधे सीधे मोल दिए, मोल से मेरे पास मोल फ्रैक्शन निकल जाएगा और 280 और 420 से मल्टीप्लाई करके मैं सम कर दूंगा एक फॉर्मूला यूज करते हुए। वो फॉर्मूला आपको पता ही है, वो फॉर्मूला है हमारे पास PT PA naught X से प्लस पीबी नॉट एक्सबी। ठीक है जी। थर्ड लास्ट क्वेश्चन है एनवायरमेंटल केमिस्ट्री से, ठीक है जी, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री से उसकी बात कर रहा हूं। Two S O two plus O two two S O three, देख पा रहे, two S O two O two two S O three. This reaction can also be promoted by ozone and hydrogen peroxide. तो उसने कहा जी ये मिलती कहां है रिएक्शन, ये ट्रोफोस्फेरिक पोल्यूशन में दिखती है लाइन, ट्रोफोस्फेरिक पोल्यूशन में। क्लियर है। पेज नंबर 407 पे 11वीं क्लास में जाना पड़ेगा। और HOCl, OH और Cl में ये देखो आप, ओजोन डिप्लीशन में ये लाइन मिलती है, तो ओजोन डिप्लीशन यहाँ मैच कर गया और ये ट्रोपोस्फेरिक पोल्यूशन यहाँ मैच कर गया। और अगर आप ए से फोर और बी से थ्री मैच करवा पाए, इतने से आंसर बन जाएगा। लेकिन अगर आप और जाना चाहें तो पेज नंबर 412 पे जाइएगा, फोटोकेमिकल स्मोग के अंदर, फोटोकेमिकल स्मोग के अंदर तो आप इस रिएक्शन को भी देख पाएँगे, NO2, light, NO और गैस, ये आपके सामने लिटरली वर्ड टू वर्ड ये लिखा हुआ है, तो आप स्मोग के साथ इसको मैच करवा पाएँगे। एसिड रेन, मार्बल का एग्जांपल दिया हुआ है, ताजमहल, ये देखो जी, the air around the city of Agra where the Taj Mahal is located contains fairly high level of sulfur and nitrogen oxide. It is mainly due to large number of industries and power plant around the area. Use of poor quality of coal, kerosene and firewood as fuel for domestic purposes add up to this problem. The resulting acid rain, calcium carbonate के साथ H2SO4 का रिएक्शन हुआ और ये सामने के सामने आपका पेज नंबर 410 पे NCERT में लाइनें लिखी मिल जाएँगी। लो जी, पेज नंबर 99 नंबर क्वेश्चन है, पेज नंबर 407 है, अमाइन चैप्टर है, 12वीं क्लास का। उन्होंने कहा 3 मिथाइल एनिलीन को 3 नाइट्रोटोलुइन में बदलो, तो एनिलीन तो यहां भी है और इसको आपने बदलना है 3 नाइट्रोटोलुइन में। तो अगर आप थोड़ा सा बात को समझें, ये दे दिया बीडीसी उसने बनाने के लिए मटेरियल, और फिर बीडीसी को उड़ाना है, बाकी सब तो सेम है। तो बीडीसी को उड़ाने का तरीका एक ही होता है, रिडक्शन करवा दो इसका। बीडीसी को उड़ाने का तरीका होता है रिडक्शन करवा दो, क्लियर। बीडीसी को उड़ाने का तरीका इथेनॉल, मिथेनॉल एटसेट्रा से, इथेनॉल से, मिथेनॉल से, H three P O two plus water से आप इसको यहां से उड़ा सकते हैं, ठीक है जी। Last and final, the intermediate compound X in the following chemical reaction. ये अगर आपको समझ में आ रही तो इटार्ड रिएक्शन है, ये इटार्ड रिएक्शन। तो टोलुइन पे C R O two C L two, जो ऑरेंज कलर का एक हमारे पास कंपाउंड है क्रोमाइल क्लोराइड, तो जैसे ही क्रोमाइल क्लोराइड इस पे अटैक करेगा टोलुइन पे, ठीक है जी, तो इंटरमीडिएट यहां जो बनेगा वो इस पर से दो एच हटकर O C R O H C L, actually में स्ट्रक्चर पे बेस्ड है सारी कहानी, ठीक है जी। तो ये ओ जाकर इस कार्बन पर जाकर, जो कि एक बेंजाइलिक कार्बन है, रिएक्टिव कार्बन है, उस पर जुड़ गया। ये आपको 363 नंबर पेज एल्डिहाइड कीटोन्स 12वीं क्लास में मिल जाएगा। ये देखो जी, यही पूछ रहा है वो क्रोमियम कॉम्प्लेक्स, इस रिएक्शन का नाम है Etard reaction. C H O C R O H C L, वही आपको वहां लिखा मिल रहा है, कुछ भी गड़बड़ नहीं की, सीधा सीधा कॉपी पेस्ट करवा दिया गया है। तो Chemistreewale Sir, वाइट्रे इंस्टीट्यूट सेक्टर 34 चंडीगढ़, की तरफ से मैंने आपको एक से लेकर 50 क्वेश्चन की पाँच वीडियोस में पोल करके बताई है कि कहां कहां कैसे कैसे क्वेश्चन हमें मिलते हैं। तो ध्यान से देख लें इन पाँचों वीडियोस को, इससे आपकी नीट के 50 क्वेश्चन भी कवर हो जाएँगे 2021, पर्टिकुलरली 2021 पेपर के। तो Chemistreewale Sir को सब्सक्राइब करें। Thank you to watch the video.